अब मान लिया मॉड के अंदर, ठीक है, x की जगह कुछ और लिखा हुआ है, कोई और x का एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, तो भी लॉजिक एग्जैक्टली यही रहेगा। जैसे मान लिया फिर दोबारा हमने माना कि small a greater than zero है, then if we are having mod a greater than equals to small a, mod एक नया वेरिएबल है, अगर वेरिएबल का नाम मैं x से चेंज करके y कर दूं तो आंसर पे थोड़ा कोई फर्क पड़ेगा। अभी भी लॉजिक तो यही है ना कि अगर हमें मॉड a से बड़ा चाहिए तो जो भी ये मॉड के अंदर लिखा है वो a के आगे आना चाहिए या फिर माइनस ए के पहले आना चाहिए। तो अभी भी ये ऐसे ही रहेगा जो x के लिए था ना, कि या तो माइनस इन्फिनिटी से माइनस ए तक आए या फिर a से इन्फिनिटी तक आए। ठीक है, कैपिटल A का मतलब क्या है, any expression, A stands for anything, कोई भी x का एक्सप्रेशन हो। ये ठीक है, बस अंतर क्या होगा कि जब हमसे ये बोला जाएगा ना कि ये इनइक्वालिटी सॉल्व करो, तो सॉल्व करने का मतलब क्या होता है, किसी भी इनइक्वालिटी को सॉल्व करने का मतलब क्या होता है, I am suppose to give value of variable, और वेरिएबल मान लिया x है तो x का वैल्यू देना है मेरे को। तो अगर मान लिया इस a की जगह पे एक्स स्क्वायर माइनस फोर लिखा है, तो यहाँ तो ये एक्स स्क्वायर माइनस फोर लिखा होगा, तो उसका मतलब तो क्या है कि यहाँ से तो मेरे को एक्स स्क्वायर माइनस फोर की वैल्यू मिली है, बट मेरे को तो वैल्यू किसकी चाहिए, एक्स की वैल्यू चाहिए। तो उसका मतलब क्या है, इसको अभी और आगे सॉल्व करना पड़ेगा। सॉल्व कैसे करेंगे, ऐसे करेंगे, इनको अलग अलग कर दिया। जैसे इसने क्या बोला, a belongs to minus infinity से माइनस ए, तो उसका मतलब क्या है कि ये इंटरवल में क्या लिखा हुआ है, माइनस ए से पहले पहले का लिखा हुआ है, या फिर a less than equals to minus a लिखा हुआ है इस इंटरवल की वजह से। Less than equals to minus a का मतलब अपने आप हो गया माइनस ए से इन्फिनिटी। ठीक है, अगर मैं इस इंटरवल की बात करूं ए टू इन्फिनिटी, तो वहां से क्या आ जाएगा, capital A greater than equals to A आ जाएगा, ये आ जाएगा। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके बीच में और इसके बीच में मेरे पास ऑप्शन है कि अगर माइनस ए से छोटा हो जाए तो भी चलेगा, या फिर ए से बड़ा हो जाए तो भी चलेगा। तो ऑप्शन का मतलब क्या होता है, यूनियन। ये ठीक है, यूनियन का मतलब क्या होता है, और। ठीक है, तो लैंग्वेज में तो हम ऐसे और लिखेंगे। अब इसका मतलब क्या है कि इसको सॉल्व करो, ये ठीक है, इसको सॉल्व करो और जो भी सोल्यूशन आ जाए उन दोनों सोल्यूशन का यूनियन ले लो, तो फाइनल आंसर आ जाएगा। ठीक है, और अगर हमने बोला कि ये सब रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, अगर तुम्हें लॉजिकली समझ में आता है तो याद करने की ज़रूरत नहीं है पड़ेगी। जैसे अगर हमसे बोला जाए कि mod of something is greater than equals to five चाहिए, तो मैंने ऐसे सोचा कि जीरो से अगर मैं दूर जाऊंगा तो मेरे को मॉड बढ़ेगा, तो फाइव या तो इधर क्रॉस होना चाहिए या फिर इधर माइनस फाइव क्रॉस होना चाहिए, तभी मॉड फाइव से बढ़ाएगा। ठीक है, तो जो अभी हमने ये लिखा है इसका मतलब क्या है, फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन लिख लिया। अगर हम बोलेंगे solve x square minus eight, ये ठीक है, ग्रेटर देन इक्वल्स टू कुछ भी टू, मान लीजिए आ जाए, तो ये हमारे लिए कैपिटल ए का काम कर रहा है, ये हमारे लिए स्मॉल ए का काम कर रहा है। ठीक है, तो अभी हमने क्या बोला कि अगर ये ग्रेटर देन इक्वल्स टू लिखा है तो क्या करो, लेस देन इक्वल्स टू, मतलब तुम ये सब रट्टा मारने के बजाय तुम ऐसे सोचो कि मेरे को इस नंबर का मॉड दो से बड़ा चाहिए, तो ये नंबर क्या होना चाहिए, ऑफकोर्स या तो दो के आगे रहे या फिर माइनस दो से पहले पहले रहे, मतलब या तो less than equals to minus two रहे या फिर greater than equals to two रहे। तो फिर हम इसको ऐसे बोलेंगे कि x square minus eight should be less than equals to minus two और या फिर x square minus eight should be greater than equals to two. उसके आगे रहेगा तभी मॉड बढ़ाएगा या इससे पहले रहेगा तभी मॉड बढ़ाएगा। और रट्टा मारना चाहो तो ये लिख दो, capital A greater than equals to small A लिखा है, तो ये कैपिटल ए का काम कर रहा है, ये स्मॉल ए का काम कर रहा है। या फिर capital A less than equals to minus A लिखा है और बीच में और लिखा है, तो capital A less than equals to minus A का काम कर रहा है और बीच में और लिखा है। ये ठीक है। अब ये दो नए क्वेश्चन हो गए, इनको सॉल्व कर लिया। कैसे सॉल्व करें, इसको इधर ले आए तो आ जाएगा x square minus six less than equals to zero, इसको इधर ले आए तो आ जाएगा x square minus ten greater than equals to zero. ये तो अब सिंपल अलजेब्रिक इनइक्वालिटी हो गया। अगर मैं इसको फैक्टराइज करूं तो ऐसे आएगा x minus six x plus root six less than equals to zero. ठीक है, ये तो वही हो गया जो अभी हम एल्जेब्रिक इनइक्वालिटी सॉल्व कर रहे थे। तो x पहले लिखा है, हाँ लिखा है, फिर रूट्स को प्लॉट किया हमने नंबर लाइन पे, तो एक रूट हो गया minus root six plus root six. ठीक है, उसके बाद इवन पावर है नहीं, दोनों पे वन वन पावर है तो ऑड पावर है, तो जो बड़ा रूट है उसके राइट में प्लस लगाया, फिर माइनस, फिर प्लस। तो यहाँ पे किसके लिए सॉल्व करें, less than equals to zero. Less than equals to zero मतलब लेस देन जीरो मतलब नेगेटिव, इक्वल्स टू जीरो मतलब न्यूमरेटर वाले रूट और आ जाएंगे। तो यहाँ तो ये दोनों ही टर्म न्यूमरेटर में लिखे हुए हैं, तो ये दोनों रूट भी आ जाएंगे, minus root six and root six. तो आ जाएगा x belongs to minus root six से लेके रूट सिक्स, और because यहाँ इक्वालिटी लगा हुआ है इसलिए इनको क्लोज कर दिया। ठीक है, ऐसे अब यहाँ पे आ जाएगा, ये हो जाएगा x minus root ten x plus root ten greater than equals to zero. फिर वही नंबर लाइन पे प्लॉट करो, minus root ten plus root ten, तो ये आ जाएगा प्लस माइनस प्लस, बट इस बार हमें क्या चाहिए, greater than equals to zero चाहिए, तो ये पॉजिटिव वाले इंटरवल आएंगे, तो आ जाएगा x belongs to minus infinity से माइनस रूट टेन ठीक है इक्वल्स टू ज़ीरो भी है तो ये क्लोज आ जाएगा इस पर क्योंकि ये न्यूमरेटर में ही रूट है दोनों। यूनियन रूट टेन से इन्फिनिटी ठीक है तो इस इनइक्वालिटी को हमने दो पार्ट में ब्रेक किया था, बीच में और लिखा है तो मतलब यूनियन ले लिया तो इस आंसर का और इस आंसर का यूनियन ले लिया। ठीक है, यूनियन का मतलब है मिला जुला के लिख दिया। तो इसकी वजह से तो आ जाएगा माइनस रूट टेन से पहले पहले, ये ठीक है, इसकी वजह से आ जाएगा माइनस रूट सिक्स और रूट सिक्स के बीच वाला आंसर, और फिर इसकी वजह से आ जाएगा मतलब इसकी वजह से रूट टेन के आगे वाला आंसर। तो यूनियन का मतलब क्या, सब लिख दिया है। तो ये तीनों मिला के फाइनली फाइनल सोल्यूशन क्या लिखा गया, x belongs to minus infinity से माइनस रूट टेन, ये ठीक है, यूनियन माइनस रूट सिक्स से रूट सिक्स, फिर यूनियन रूट टेन से इन्फिनिटी। ये आंसर हो गया हमारा। ठीक है, I hope ये समझ में आ गया होगा।